कि अ Pourquoi इं चोटे परदे की दुनिया में खकबर कुशन-पन्जाबी को लेकर ऐसी आही रही हैं जो कि उनके करीबियों के लिए उनकी दिल में जो जगह थी और करीबियों के दिल में जो कुशल पंजाबी की जगा थी वो उनका दर्द छलका रही है एक बफर से कुशल पंजाबी की बेहद करीबी इस लड़की का बयान सामने आया है जो कि बहुत दुखताई है दिक्षा खानेज शाओ की हम बात कर रहे हैं जिन्होंने कुशल पंजाबी को टैक कर उनके निधन के बारे में सुनने के बाद तुरंत एक पोष्ट शेयर किया उन्होंने आसू के साथ स्माइली शेयर की और कैसे वो रो रही हैं इसे उन्होंने शब्दों से बया किया उन्होंने सवाल किया कुशल पंजाबी से क्यों आखिर तुमने ऐसा किया बहुत याद तुम्हारी आ रही है कम से कम तुम इस बारे में बात करते अपनी परिशानी की बारे में अपनी नजदीकियों से बाते करते उन्हें अभी भी याद है कि जब उनसे कुशल पंजाबी से उनकी मुलाकात हुई थी बहुती जादा हैपी सूल, खुश मिजाज इनसान थे कुशल पंजाबी इस बात को उन्होंने असास किया था कुशल ऐसा क्यूं किया तुमने? मैं बिलकुल भी एकसप्ट ने कर पा रही हैं उस करवे सच को आसूं नहीं रुक रहे हैं वो चैट्स वो आखरी हमारा एक दुसरे के लिए बाते करना आपकी आखरी हद बार बार उसे मैं पढ़ रही हूँ बहुत गुसा आ रहा है अपने आप पर कि मैं तुम्हें रोक नहीं पाई ऐसा करने से काश मैं तुम्हें रोक पाती है बहुत यादारी है तुम्हारे यलिकर कुशल पंजाबी के लिए अपनी तकलीफ को बया करते वी नजर आई हैं वो प्यार को बया करते वी नजर आई हैं देख्षा खाने जाओ नेक्ष नाइन ये जूम से त्रप्तिक रिपोर्ट